अक्सर हम लोग जब घर पे कोई प्लांट वगड़ा उगाती हों तो और्गानिक तरीका ही अपनाती हों और्गानिक वेजिटेविल्स फूट वगड़ा हमारी सोरीर के लिए बहुत अच्छा होता है एब अच्छे लोग कैसे है सारे जुरूर बताना मैं भी ठीक हो आज दे बीमारी नहीं होगा इस प्लांट को बहुत बीमारी होता है तो नहीं होगा देखो कैसे मैं करती हूँ यह करने के लिए मैं पहले निम की जो सुका पत्ती है और डंठल यह डाल देती हूँ आपके पस निम के जो पत्ती नहीं रहएगा तो एक एक लेयार में दो तिन और अच सब्सक्रा मैं अचे जो नूका खालिया है ऑभी ड्याल सकते हैं दूखो इस इसके बाद मैं मी टी डाल डीती मेरा गार्डेन से जो बड़ा बड़ा पीर है पीर का जो पत्ता कि geht हो पत्त्ते के लेकर फोटमा टोरा थोड़ा लेकर इस जो मीरें भीडी legitimate बनाती ह निम्केपत्टे दे दीती हूं और उसके बाद ए मिट्ञ डाल देती हूं इसके बाद में ऐसा भर दिया इसके बाद में देखाती हूं इधार प्लास्टिक का बहुत ले लिया लेने के बाद उपर भाग देखो कैसा होल कर लिया इधार तुरा तुरा करके होल कर लिया और पीछे से ऐसा कर लिया ये क्या करू देखाती हूं इसके बाद इसके अंदर डालूंगी जितनी दूर तक होल है उतनी दूर तक मैं ये च चर्कोल का टुकड़ा क्या करेगा मैं बाद में बताती हूं देखो जितने दूर्ट के होल है डाल दिया डालने का बाद मेच का जो प्लांट है मैं अभी इधर बठा देती हूं नाव brings a अभी तक मेरा चैनल को शब्सक्राइब नहीं गया तो प्लीस मेरा चैनल को शब्सक्राइब भी करते ना तो देखो आभी दो प्लांट का जो मीडिल है मीडिल में जो प्लास्टिक का बटल राख दिया राखने का बाद मिर्टी से भड़ देती हूं इधार ऐसा करके आप लोग मिर्च का परदा जो घर पर लगाऊगे तो देखो मिर्च बहुत सारे मिर्च आएगा प्लांट में और एक भी बीमारी नहीं लगेगा तो आभी जो बटल इसका अंदर राख दिया तो इसके अंदर डालूंगी किचन ओएस्ट आभी डालने से देखो किचन ओएस्ट डाल देती हूं डालने का बाद पानी डालूंगी पानी डालने का बाद जो पानी है दोनों प्लांट में चला जाएगा मिटी गिला हो जाए और यह चार्कुल देने का रीजन क्या है बताती हूं जब एक जो किचेन वेस्ट है गल जाएगा तो चार्कुल रहेगा तो इस प्लांट को फांगिसाई देने का कोई जरुरत नहीं है तो इधर मैं देखाती हूं एक प्लांट कुछ दिन पहले में यह ऐसा तरीका से उगाया है देखो कितना सुंदर इदर बतल भी राग दिया है यह किचेन वेस्ट देती हूं इसका अंदर और यह प्लांट देखो कितना सुंदर है हेल्दी है और अबी तक मैं पिंचिंग कर रही हों, पिंचिंग करने से जादा ब्रांच आएगा, जितना ब्रांच आएगा उतना मिर्च इधार उगेगा, तो इसलिए मैं ऐसा करके अक्सर मिर्च का जो प्लांट है लगाती हूँ, अब लोग भी एक बर लगा के देखो कितना सुन्र ये मिर्च का प्लांट रहेगा, अक्सर मेर्च, प्लांड में ऐसे बिमारी लाग जाता है, पाता मोर जाता है, फॉल छोटा-छोटा हो जाता है, फॉल भी गिर जाता है, इस टाइम में मैं क्या और्गनिक फेस्टिसाइड यूज करती हूँ, वह भी दिखाऊंगी, बाद में कई वीडियो लेकर मैं जल्दी से आजाऊंगी, तो यह वीडियो कैसे लगा? अच्छा लगा ना?